हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ papaya MilkShake की रेसिपी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और हेल्दी भी होती है। ठंडी में बढ़िया बनाओ, ठंडा ठंडा मज़ा आ जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इधर ना पपाया एक ले लेती हूँ। तो इधर पपाया को क्या करेंगे ना, साइड्स में कट कर लेंगे दोनों साइड्स में, और इनको ना बीज से कट करके इसके बीज निकाल लेंगे। तो बट इसमें बीज थे नहीं, जो दाने होते हैं ना वो है नहीं, बस थोड़ा सा दाने थे, दो चार चार दाने थे बस। तो इनको निकाल लेंगे और इनको ना हम पतला पतला कट करेंगे और फिर इसका छिलका हम निकालेंगे, क्योंकि अगर हम ऐसे ही छिलका निकालेंगे ना तो ये बहुत ही ज़्यादा पका हुआ था तो नहीं छीलते बनेगा। तो फिर इसको मैं ऐसे कट करके और ऊपर का ऐसा निकाल देंगे और पीछे से इसका छिलका भी निकाल देते हैं। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से हमारा छिलका भी निकल जाता है। तो सारे हम ऐसे छील लेंगे और इनके ना छोटे-छोटे पीसेस कर लेंगे। तो ये देखिए ऊपर से भी ऐसे निकाल लेते हैं, क्योंकि ये जो ऊपर का है ना इसको भी निकाल दो ना, नहीं तो कड़वा लगता है फिर ये। तो ऐसे सारे हम करके और इनके पीसेस अब कट कर लेते हैं। तो छोटे-छोटे पीसेस कर लेंगे। बहुत ही ज़्यादा मीठा था ये पपीता। तो कलर आप देख रहे हो कितना डार्क कलर है, पका हुआ है अच्छा पपीता। तो सारा ऐसे कट कर लेते हैं। अब इसको ना हम क्या करेंगे, मिक्सर के जार में डाल देंगे, ग्राइंड करेंगे। तो ये मैं डाल देती हूँ सारा, और इसमें हम चार से पाँच स्पून डाल देंगे शक्कर का। तो मीठा आप कम ज़्यादा कर सकते हो, जैसा आपको पसंद हो मीठा। आप इधर गुड़ भी ले सकते हो, मिश्री भी ले सकते हो, अगर शक्कर नहीं पसंद करते हो तो। तो ये सारा मैं डाल दी हूँ और इसमें हम डाल देंगे चार से पाँच स्पून शक्कर के। और इसमें हम डाल देंगे काजू और बादाम। चार से पाँच काजू ली थी, चार से पाँच ऐसे बादाम ली थी मैं, तो डाल देंगे। और इधर ठंडा दूध डालना है, एकदम अच्छा ठंडा होना चाहिए दूध। और बस इसको हम घुमा देते हैं। बर्फ़ क्यूब्स भी डाल देते हैं दो से तीन। तो इसको बस पीस लेंगे। और ये गिलास में हम बर्फ़ डाल दिए हैं दो से तीन, और ये सेक डाल देंगे। तो papaya MilkShake हमारा रेडी हो गया है। ऊपर से थोड़ा सा मैं डाल दूंगी काजू बादाम के ड्राई फ्रूट्स कट किए थे, तो हल्का सा डाल दूंगी गार्निश करने के लिए थोड़ा ये। और साइड में पपीता का पीस से गार्निश कर देंगे। तो जो हमारा पपाया का ना मिल्क शेक है वो रेडी हो गया है। इस ठंडी ठंडी मस्त गर्मी में इंजॉय करो आप, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो ये देखिए कितनी ज़्यादा देखने ही अच्छी लग रहा है ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा आपको। बच्चों को भी आप पिलाओ, बहुत ही मज़ा आएगा उनको भी, हेल्दी है। तो ओके फ्रेंड्स, मेरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।